Hello friends, welcome back to my channel. और आज हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी के ऊपर बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर मैं आपको प्राइस एक्शन कैसे एनालाइज करते हैं वो सिखाने वाला हूँ। प्लस आपको बताऊंगा कि कौन से इंडिकेटर्स को देखकर आप लोग यहाँ पर एक व्यू फॉर्म कर सकते हैं और कैसे आप प्राइस एक्शन समझ सकते हो। फ्रेंड्स, वीडियो का पर्पस आपको सिर्फ सिखाने का है, मेरा किसी तरह का कोई आपको बाय और सेल रिकमेंडेशन नहीं है। तो फ्रेंड्स, अब आप देखो यहाँ से कि आज बजट का डे था एंड मार्केट जो है बहुत फ्लैटिश बंद हुआ और ऑलमोस्ट 45 पॉइंट डाउन होके, तो बहुत अच्छा कोई मार्केट में बहुत अच्छा पॉजिटिव न्यूज़ बजट का था कि उसमें पर्सनल इनकम टैक्स कम हुए हैं और काफ़ी अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर आउटले काफ़ी अच्छा बढ़ा है। लेकिन उसके बावजूद भी मार्केट के अंदर कोई पॉजिटिव रिएक्शन देखने को नहीं मिला। अब उसका कारण अडानी ग्रुप्स को लेकर भी हो सकता है और आज रात को फेड की मीटिंग है तो शायद उसकी वजह से भी हो सकता है। लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो एक अच्छे बजट के बावजूद हमारे मार्केट ने बहुत अच्छा रिस्पांस नहीं दिया है। तो सेंटिमेंटली अगर आप बात करें तो सेंटिमेंटली मार्केट जो है वीक दिखाई दे रहा है और वो आपको चार्ट पर भी दिखाई दे रहा है। तो हम लोग यहाँ पर अब चार्ट में चलते हैं और यहाँ पर सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि इसके अंदर हम लोग पहले ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं। सो ट्रेंड लाइन जो है डेली टाइम फ्रेम पर मैं ड्रॉ करूंगा और मैं कोशिश करूंगा कि यहाँ पर कम से कम तीन पॉइंट्स को मैं कनेक्ट करूं और बहुत ज़्यादा स्लांटिंग नहीं होनी चाहिए ट्रेंड लाइन जब भी आप ड्रॉ करते हो, और जो पॉइंट्स आप कवर करते हो वो डिस्टेंस पे होना चाहिए। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक यहाँ पर ट्रेंड लाइन का यहाँ पर एक पॉइंट टच किया, उसके बाद मैंने एक यहाँ पर टच किया पॉइंट और ये और ये पॉइंट में काफ़ी अच्छा डिस्टेंस था। और उसके बाद आप देखो तो मार्केट ने यहाँ से ब्रेकडाउन देने के बाद में ये एक रीटेस्टिंग लेवल होता है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो यहाँ पर कि एक यहाँ पर ये जो पैटर्न है बेसिकली ये बेरिश एनगल्फिंग पैटर्न है और ये एक ब्रेकडाउन हुआ और उसके बाद में प्राइस वापस ऊपर जाता है। और ये जो ट्रेंड लाइन है हमारी, उस ट्रेंड लाइन के ऊपर आपने देखा कि यहाँ पर चार दिन मार्केट यहाँ पर ट्रेड करता है, ये वाला लेवल है और ये लेवल से यहाँ पर आपने देखा तो तीन दिन में बजट से पहले एक बहुत अच्छा यहाँ पर फॉल आया, राइट। और आज बजट था तो वो एक्सपेक्टेशन ये थी कि बजट काफ़ी अच्छा हो सकता है क्योंकि इलेक्शंस भी आने वाले हैं, तो मार्केट यहाँ से रिवाइव कर जाएगी। लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं और जिस हिसाब से आज यहाँ पर ये क्लोजिंग देखने को मिली है तो ये क्लोजिंग ये बताती है कि मार्केट यहाँ से फर्दर और डाउनफॉल ले सकता है, राइट। तो आज का लो अगर आप देखते हैं तो आज का लो प्रीवियस डे के लो के नीचे है और इनफैक्ट आप देखो तो ये अडानी ग्रुप की जब न्यूज़ आई थी थर्टी जैन को, तो उस दिन का जो लो था वो 17,408 था और आज का जो लो बनाती है मार्केट अप्रॉक्सीमेटली 17,353 बनाती है।
राइट। तो ये एक इंडिकेशन यहाँ पर मिल रहा है कि मार्केट के अंदर आपको आने वाले दिनों में एक फर्दर डाउन ट्रेंड मिल सकता है, क्योंकि आज मार्केट ने कल का भी लो तोड़ा है और 30 जनवरी का भी लो तोड़ा है। तो अब हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम इसको सपोर्ट कहाँ पर लेंगे, मार्केट जो है कहाँ सपोर्ट ले सकती है। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, एक फिबोनाची इंडिकेटर होता है, फिबोनाची रिट्रेसमेंट, उसको यूज़ करते हैं यहाँ से, और इस ट्रेंड के जो सबसे लो लेवल है यहाँ पर इसको शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ से सिलेक्ट करके इसको यहाँ पर आ, क्लिक करके ड्रैग करूँगा। तो ड्रैग करने के बाद मैं आपको जो इसका आ, अभी का जो इस स्विंग का जो हाई है वहाँ पर जाके इसको मैंने छोड़ा है। तो वो स्विंग हाई जो था वो अप्रॉक्सीमेटली 18,889 है और वहाँ से मार्केट जो है रिट्रेस करती है, मार्केट में वापस डाउन ट्रेंड शुरू हो जाता है। और इसके अंदर आप देख सकते हो तो ये जो फिबोनाची रिट्रेसमेंट होता है इसके अंदर पॉइंट सिक्स वन एट का जो लेवल होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट मानी जाती है। तो as per this Fibonacci indicator, अभी मैंने पहले भी वीडियो बताया था आपको, बना के दिखाया था, तो उसमें भी यही बात बताई थी मैंने कि ये 17,571 का बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अब अगर आप यहाँ पर ध्यान से नोट करते हो कि ये जो वॉल्यूम्स हैं यहाँ पर लास्ट चार दिन के जो वॉल्यूम्स हैं वो काफ़ी हाई है, ठीक है। तो अगर आप प्राइस वॉल्यूम रिलेशनशिप का रूल यहाँ लगाते हैं तो प्राइस यहाँ से फॉल हो रहा है और वॉल्यूम्स यहाँ पर बहुत ज़्यादा है, तो ये एक बहुत बड़ा बेरिश इंडिकेशन होता है और मार्केट यहाँ से शायद आपको एक पुल बैक यहाँ पर दे सकती है कल के दिन में या आने वाले दिनों में। लेकिन अगर मार्केट जो है ये आज का लो के नीचे कल अगर हम ओपन होते हैं तो फिर आपको मार्केट जो है 17,212 पर भी शॉर्ट टर्म में मिल सकती है। ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप देखो एक तो यहाँ पर पॉइंट सेवन एटी सिक्स का लेवल है जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट होती है, और अगर आप प्रीवियस प्राइस एक्शन देखते हो तो प्रीवियस प्राइस एक्शन पे यहाँ पर मार्केट ने एक बुलिश ब्रेकआउट दिया था और यहाँ पर अब वापस मार्केट यहाँ से शायद यहाँ से रिवर्स हो सकती है, ठीक है। तो अगर कल मार्केट जो है 50-100 पॉइंट नीचे जाके खुलता है तो फिर आप देखोगे कि यहाँ पर जो है एक सेलिंग प्रेशर आ सकता है जो कि प्राइस एक्शन बता रहा है, ठीक है। तो अब जब तक आप मार्केट को, ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है जो मैं आपको बताने वाला हूँ अभी आपको, कि ये 17,800 का जो लेवल है आप देखो तो ये टूट चुका है ऑलरेडी, राइट। तो 18,000, जब तक हम 18,000 के आसपास या 18,000 के ऊपर क्लोजिंग नहीं करते हैं तो ये ट्रेंड जो है आपको डाउन ट्रेंड में ही दिखेगा। तो हमारी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए? हमारी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए कि सेल ऑन राइज, ओके। अब हम लोग चलते हैं बैंक निफ्टी के ऊपर, और बैंक निफ्टी के ऊपर मैंने यहाँ पर मूविंग एवरेजेस लगाए हुए हैं। तो बहुत लोग मेरे को पूछ रहे थे कि सर मूविंग एवरेज को कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो मूविंग एवरेज बेसिकली एक ट्रेंड फॉलोइंग इंडिकेटर होता है और इसके अंदर आप देखो तो यहाँ पर एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज मैं यूज़ करता हूँ twenty, fifty, hundred and two hundred. अब आप देखो यहाँ पर कि मूविंग एवरेज का अगर बिहेवियर देखते हो आप, तो जब हम लोग यहाँ पर करेक्ट हुए थे, ये डेली टाइम फ्रेम है, तो जब हम लोग इस रैली में नीचे आए थे तो ये जो येलो मूविंग एवरेज है वो हमारा हंड्रेड डेज़ का मूविंग एवरेज है। तो हंड्रेड डेज़ के मूविंग एवरेज पे हम लोगों ने यहाँ से वापस रिवर्सल ले लिया था, ठीक है। तो अगर आप इसको यहाँ से एक सपोर्ट मान के चलते हो तो फिर मार्केट का सपोर्ट, बैंक निफ्टी का सपोर्ट था वो ये था, राइट। तो ये जो है ये यहाँ से टूटता हुआ दिखाई दे रहा है और बिल्कुल सिमिलर पैटर्न है, प्राइस यहाँ से फॉलो हो रहा है, वॉल्यूम यहाँ से गिर रही है, ठीक है। तो जो सेंटीमेंट्स मार्केट में चल रहे हैं, राइट, वो आपको चार्ट पे रिफ्लेक्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो अगर आप बिल्कुल रैशनली चार्ट के साथ चलते हो without taking your own view, you have to take the view from the market that what market is telling you. Now if you see here, यहाँ पर आप देखो तो एक यहाँ पर आपको बेरिश फ्लैग यहाँ पर दिखाई दे रहा है and that flag is on the top, ठीक है। सो एक बेरिश पैटर्न है यहाँ पर आप देख सकते हो और इसको यहाँ पे इस लेवल पे मार्केट ने ब्रेक डाउन किया और आज जब ये ब्रेक डाउन हुआ तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट था 42,000 के आसपास, यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट थी और ये सपोर्ट तोड़ने के बाद मार्केट जो है वापस रिट्रेस करता है और आपने देखा तो 42,000 के आसपास यहाँ पर मार्केट में फिर सेलिंग प्रेशर आया है। तो ये पॉइंट अब आप देखो तो हम लोग आज का जो लो बनता है वो प्रीवियस लो के नीचे बनता है। हालांकि ये आज का बैंक निफ्टी का लो जो है वो थर्टीएथ जैन के लो के नीचे नहीं है, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखते हो तो हम लोग 100 मूविंग एवरेज को यहाँ पर ब्रेक कर चुके हैं और प्राइस एक्शन यही बता रहा है कि इसके अंदर एक फर्दर आपको यहाँ पर कंटिन्यूड डाउन ट्रेंड मिल सकता है और वो डाउन ट्रेंड आपको 39,000 तक भी लेके जा सकता है। तो ये लेवल है यहाँ पर कि हम बैंक निफ्टी को शायद यहाँ पर देख सकते हैं और जब तक बैंक निफ्टी 42,500 के ऊपर इस लेवल पे 42,500 या 300 के आसपास ऊपर क्लोजिंग नहीं देता है तब तक आप इसको लॉन्ग साइड पे ट्रेड ना करें। मेरे हिसाब से मार्केट अब सेल ऑन राइज है, क्योंकि जो बजट का आउटकम आना था उसका रिएक्शन आज हमें अगर बहुत पॉजिटिव मिला होता तो हम ये कह सकते थे कि मार्केट यहाँ से एक रिवर्सल लेके ऊपर जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं है, राइट। तो I hope कि आपको बहुत सारे पॉइंट समझ में आ गए होंगे। Thank you so much for watching and have a nice day.